samosa Singh नाम तो सुना ही होगा, नहीं सुना? Samosa Singh equals to 600 crore. चलिए जानते हैं पूरा डिटेल के अंदर कि ये कैसे ब्रांड बना और क्या इन्होंने इनोवेशन करी अपने समोसा के साथ में, सो that कि ये इतना ज्यादा रिवेन्यू जनरेट कर पा रहे हैं। तो अगर आप भी यहां पर जो है एक business खड़ा कर रहे हैं तो डेफिनेटली आपके लिए ये business की जो स्टडी है, जो थॉट प्रोसेस है, वो कैसे आपको हेल्प कर सकते हैं टू बिकम अ ब्रांड और कैसे आप मार्केट के गैप को अंडरस्टैंड करते हैं, जानने के लिए वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। मेरा नाम है मंजीत सिंह और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल digital Manjit. तो यहां पर हम बात कर रहे हैं digital marketing कॉन्सेप्ट से। हम यहां पे ये नहीं बता रहे कि भाई कौन सा business का क्या जर्नी रहा है, हम जर्नी की बात नहीं कर रहे। हम यहां पे ब्रांड कैसे एज अ डिजिटल मार्केटर, अगर आपके पास में कोई भी एक क्लाइंट आता है कि that I have this business now, I want to make this business as a brand, तो आपको किन थॉट प्रोसेस का इस्तेमाल करना है। Because एक डिजिटल मार्केटर आज की डेट में सिर्फ एक डिजिटल मार्केटर नहीं रह गया है, वो एक तरीके से एक ऐसा पर्सन है जो किसी भी business को ब्रांड बनाने की क्षमता रखता है, राइट। तो चलिए जानते हैं कि samosa singh जो है, ये samosa Singh as a brand कैसे बन गया और ये 600 करोड़ का जो business है ये कैसे कर पा रहा है। तो यहां पर जो है उनकी जर्नी चाहे कुछ भी रही हो, तो डेफिनेटली जब भी कोई business स्टार्ट होता है तो उसके पीछे एक थॉट प्रोसेस तो किसी ना किसी की रहती है। वैसे ही थॉट प्रोसेस जो है यहां पे जो samosa singh के ओनर हैं उनकी भी रही। और फाइनली कुछ जीवन की अपनी कठिनाइयों के साथ में, चैलेंजेस के साथ में जब वो आगे बढ़े और अपना स्टार्टअप कुछ स्टार्ट करने की बात कर रहे, तो उनको यहां पर एक बहुत ही एक अहम जो चीज उन्होंने मार्केट के अंदर नोटिस करी और उसके ऊपर में काम करके फिर बना डाला samosa singh. अब यहां पर उन्होंने क्या क्या चीज को आइडेंटिफाई करा और एज अ डिजिटल मार्केटर आप किसी भी business के लिए काम करते हो तो आपको क्या चीजें आइडेंटिफाई करनी है, किस तरीके से आइडेंटिफिकेशन होना चाहिए। चलिए यहां पे इनका एक रोल मॉडल की तरह से हम इसको समझते हैं और डेफिनेटली इसी प्रकार से हमें जो है अपने business के लिए काम करना होता है। तो सबसे पहले यहां पे इन्होंने आइडेंटिफाई करा कि भाई ये जो समोसे हैं वो वाकई बिकते हैं कि नहीं बिकते हैं। तो यहां पे इनका पहला जो रिसर्च का पॉइंट आया कि डेफिनेटली समोसे बहुत बिकते हैं, चाहे वो इंडिया का कोई भी कोना हो, हर जगह पे समोसे बिकते हैं। दूसरा जो यहां पे इन्होंने रिसर्च करा कि क्या समोसा कोई एक सीजनल आपका चाट का काम है, मतलब उसको खाया जाता है किसी सीजन के अंदर या हमेशा खाया जाता है। तो यहां पर भी एक और रिजल्ट सामने आया कि samosa एक ऐसी चीज है जो हमेशा खाया जाता है, चाहे वो सर्दी हो, गर्मी हो, बारिश हो या कोई भी आपका एक छोटा सा गेट टुगेदर हो, वहां पर भी समोसे जो हैं वो आपके प्रेजेंट होते हैं। फिर इसके बाद में आइडेंटिफाई किया गया कि क्या समोसे की जो मार्केट है वो स्ट्रीमलाइंड है, क्या वो हाइजीन है? तो आंसर is no. बहुत जगह, मैं ये नहीं कह रहा कि समोसे हाइजीन के साथ में बनाए नहीं जाते, डेफिनेटली बहुत सारी ऐसी लोकेशंस हैं जहां पे हाइजीन का भी ध्यान रखा जाता है, लेकिन मैक्सिमम अगर हम इंडियन क्राउड की बात करें तो यहां पे जो फास्ट फूड है वो अटेम्प्ट किया जाता है, जो रोड साइड पे वेंडर्स हैं वो जो बना रहे हैं वहां से उसको खाया जाता है। और जहां पे हाइजीन, I am sure आपको पता ही है कि 0% के हिसाब से यहां पे कंसीडर करी जाती है। There are lot of vendors road side also जो कि बहुत अच्छे से हाइजीन को मेंटेन भी करते हैं और डेफिनेटली उनका उसी वजह से business भी काफी बढ़ जाता है। खैर, हमारा वो कॉन्सेप्ट नहीं है हाइजीन वाला, आज हम बात कर रहे हैं कि ब्रांड कैसे बन सकता है। सो बेसिकली ये आइडेंटिफिकेशन करने के बाद फिर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर जो है वो यहां पे रिसर्च करा गया कि क्या मार्केट के अंदर जो samosa है उसके अंदर जो फिलिंग है, क्या it is mandatory कि हम उसके अंदर जो है आलू ही स्टफ करें। तो यहां पे जब इस पॉइंट के ऊपर में रिसर्च करा गया तब पता चला कि भाई चाहे कहीं पर भी चले जाओ, आपको सिर्फ अगर समोसे की बात होती है तो उसके अंदर आलू की स्टफिंग जो है वो आपको भरी हुई मिलती है। बस यहीं पर जो है एक और यहां पे business आइडिया क्लिक कर गया और क्लिक करने के बाद इन्होंने क्या करा, समोसे को जो है डिफरेंट डिफरेंट वैरायटीज के अंदर लॉन्च करने का ठान लिया और यहां पे आ गया veg spice samosa, kadai paneer samosa, chicken keema samosa and वगैरह वगैरह, राइट। तो ये एक आइडिया, एक और अच्छा इनको फैक्टर मिल गया कि वैरायटी मतलब डिफरेंट डिफरेंट टेस्ट के अंदर जो है ये samosa को बना के सेल कर सकते हैं। फिर फाइनली एक और पॉइंट जो है वो यहां पे डिस्कस किया गया कि जब भी हम कहीं से samosa लेकर खाते हैं तो डेफिनेटली उसके बाद में हमारे हाथ के अंदर जो है ऑयल जो है वो लग जाता है। अब इसका सॉल्यूशन जो है यहां पे इन्होंने कोई मार्केटिंग पॉइंट नहीं रखा इसको, लेकिन इसको कम करने के लिए कुछ काम किया गया। जो जनरली samosa जिस एंगल से बनाया जाता है ट्रायंगल के अंदर, तो उसको थोड़ा सा इन्होंने जो है एक कह सकते हैं थोड़ा सा कॉर्नर जो साइड में निकले होते हैं उसको कट कर दिया। अब जिसकी वजह से जो ऑयल है वो यहां पे इसके साथ में जो स्टिक होना है वो कम हो गया और डेफिनेटली ये एक बहुत ही बड़ा फैक्टर बना इनके लिए। और साथ ही साथ यहां पर जब इन्होंने मार्केट के अंदर लॉन्च करा तो लोगों को टेस्ट भी डिफरेंट डिफरेंट मिले और साथ में जो है उनको थोड़ा सा एक अच्छा एनवायरनमेंट मिला, हाइजीन स्टैंडर्ड मिले, तो जिसकी वजह से इनके समोसे जो हैं वो टॉक ऑफ the town बनते चले गए। एंड फाइनली हैदराबाद से स्टार्ट होकर आज इनके पास में मल्टीपल ब्रांचेस हैं जहां पर ये samosa singh के नाम से ही अपने समोसे बेचते हैं। और आज की डेट में अगर हम बात करें तो 600 करोड़ से भी ज्यादा का business जो है ये आराम से कर पा रहे हैं। सो गाइस, I hope कि आपको समझ में आया होगा कि किसी भी business को अगर आपने बहुत बड़े मुकाम तक लेकर जाना है और उसको ब्रांड बनाना है तो आपको थोड़ा सा आउट ऑफ the box सोचना पड़ेगा। अगर ट्रेडिशनल भीड़ की चाल, भेड़ों की चाल में आप भी चलेंगे तो जैसे भेड़ें चल रही हैं वैसे आप भी चलते रहेंगे। अगर वो कमा रहे हैं तो आप भी कमाओगे, अगर वो गवा रहे हैं तो आप भी गवाओगे। अगर आप थोड़ा सा डिफरेंट कुछ कॉन्सेप्ट लेके आते हो तो डेफिनेटली आप उस भीड़ से अलग दिखने लग जाओगे एंड अलग जिस दिन दिख गए उसी दिन आपका जो business है वो ब्रांड कब बन जाएगा आपको पता नहीं चलेगा। तो यही एक digital marketing वालों के लिए मैं एक राय दूंगा कि आपके अंदर जो पावर है, आप जो क्रिएटिविटी कर सकते हो, आप जो टॉक ऑफ the town बना सकते हो, nobody else can do that. अपने अंदर जो है जो पावर है उसको समझो और डेफिनेटली ऐसे business ओनर्स के पास जाओ कि let's create some new idea to build the business. एक छोटे से business को ब्रांड बना के दिखाओ एंड जिस दिन एक भी ब्रांड आपने बना दिया, आपके पास में नंबर ऑफ business जो है लाइन बना के खड़े हो जाएंगे, हमारे business को भी ब्रांड बना दो। सो I hope guys कि आज का ये जो वीडियो है, जो मैंने आपको एक डिफरेंट थॉट प्रोसेस कैसे एक डिजिटल मार्केटर को रखनी चाहिए, वो आपको आइडिया अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें। मैं मिलता हूं एक और नए इसी तरह की case study के साथ में, कुछ digital marketing के नए टॉपिक के साथ में। Till then stay safe, good bye.